Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज हम MSc third semester polymer chemistry का हम टॉपिक ले रहे हैं रिपीट यूनिट्स, जो कि मोस्ट टाइम टॉपिक है, हमेशा एग्जाम में आते रहते हैं। सो आई होप आपको ये notes कंप्लीट करके जाने हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और MSc chemistry All Semester के notes परचेज करने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दिया है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो एक रिपीट यूनिट और रिपीटिंग यूनिट और मर एक पॉलीमर का एक हिस्सा है, ठीक है। यहाँ पे जो रिपीट यूनिट है एक क्या है, मोनोमर्स का एक या मर्स का एक हिस्सा है, ठीक है, या एक पार्ट है जिसकी पुनरावृत्ति एक हार के मोतियों की तरह श्रृंखला के साथ क्रमिक रूप से दोहराई गई यूनिट को एक साथ जोड़कर पूरी पॉलीमर चेन अंत समूह को छोड़कर छोड़कर उत्पादन करेगी, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले ये वाला टॉपिक देख लेते हैं हम, ठीक है, मोनोमर्स वाला टॉपिक देख लेते हैं एक बार, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर मोनोमर्स वाला जब टॉपिक देखेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कम अणुभार वाले छोटे अणु, ठीक है, जो संयोजित होकर बहुलक बनाते हैं मोनोमर्स कहलाते हैं। कम छोटे छोटे अणु मतलब मोनोमर्स को हमने छोटे अणु को मोनोमर्स नाम दिया है यहाँ पे। जो कम भार वाले, कम वेट वाले होते हैं उनका नाम हमने क्या रखा है, मोनोमर्स रखा है यहाँ पे, जो छोटे अणु होते हैं, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है कि ये यूनिट्स रासायनिक प्रक्रियाओं के माध्यम से एक साथ मिलकर लंबी जटिल श्रृंखला, हाँ जटिल चेन बनाती है, ठीक है। क्या बनाती है ये ये यूनिट्स रासायनिक रिएक्शन, ठीक है, केमिकल रिएक्शन के माध्यम से एक साथ मिलकर जटिल श्रृंखला या चेन बनाती है जिसे पॉलीमर के रूप में जाना जाता है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे, ये वाला टॉपिक मैंने अपलोड कर दिया है, बट आपको ये टॉपिक मैं समझाऊंगी तो आगे वो जो रिपीट यूनिट है वो अच्छे समझ में आ जाएगा। फिर कह रहा है कि पॉलीमराइजेशन प्रक्रिया के दौरान मोनोमर बार बार एक दूसरे से जुड़ते हैं जिससे एक बड़ी और अधिक ठोस स्ट्रक्चर बनती है, ठीक है। यहाँ पे इतनी चीज़ समझ में आ गई कि यहाँ पर क्या होता है, जो मोनोमर्स होते हैं वो बार बार एक दूसरे से जुड़ते हैं जिससे क्या होता है, एक ठोस स्ट्रक्चर बनता है। स्ट्रक्चर कैसा बनता है, जटिल श्रृंखला यानी चेन के जैसे बनता है, ठीक है। इतनी बात आई समझ में। अब यहाँ पर देखेंगे तो वो जो चेन है यहाँ पे वो एक हार के मोतियों की तरह श्रृंखला के साथ क्रमिक रूप से दोहराई गई यूनिट, यानी बार बार जुड़ते हैं तो दोहराई गई यूनिट को एक साथ जोड़कर पूरी पॉलीमर चेन का उत्पादन करेगी। आया समझ में? यहाँ पे क्या कह रहा है कि जिसकी पुनरावृत्ति एक हार, मतलब जो चेन होती है वो चेन के जैसे स्ट्रक्चर होती है तो वो चेन कैसी होगी, हार के जैसी होगी। एक हार के मोतियों की तरह श्रृंखला के साथ क्रमिक यानी बार बार जोड़ाई जाती है, दोहराई जाती है, तो यूनिट को एक साथ जोड़कर पूरी पॉलीमर चेन का उत्पादन करती है। इतने में आपको आ गया होगा समझ में। अब आगे देखेंगे तो यूपीआई डेफिनेशन देखते हैं। अब कॉन्स्टिट्यूशनल यूनिट्स, तो एक एटम या एटम्स का ग्रुप पेंडेंट एटम या ग्रुप के साथ यदि कोई हो तो, यानी एक एटम या एटम्स का ग्रुप जो माइक्रोमोलिक्यूल और ओलिगोमर मो-, अ, मॉलिक्यूल एक ब्लॉक या एक श्रृंखला की स-, आवश्यक संरचना का एक हिस्सा है बनाता है, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि एक एटम या एटम्स का ग्रुप होता है जो माइक्रोमोलिक्यूल एक ओलिगोमर मॉलिक्यूल या ब्लॉक या एक श्रृंखला की आवश्यक संरचना का एक हिस्सा बनाता है, ठीक है। अब कॉन्स्टिट्यूशनल रिपीटिंग यूनिट्स जो, अ, सबसे छोटी कॉन्स्टिट्यूशन यूनिट्स जिसकी पुनरावृत्ति एक नियमित माइक्रोमोलिक्यूल, एक नियमित ओलिगोमर मॉलिक्यूल, एक नियमित ब्लॉक या एक निश्चित चेन का निर्माण करती है, ठीक है। आगे देखते हैं, Polymer Chemistry में एक रिपीटिंग यूनिट को कभी-कभी मर या यूनिट मर कहा जाता है। अब यहाँ पे देखिएगा, अ, जो रिपीटिंग यूनिट होगी वहाँ पे जो बार बार यूनिट मतलब यहाँ पे रिपीटिंग यूनिट मतलब बार बार चीज़ें होती रहती है यहाँ पे, ठीक है। श्रृंखला बनाने के लिए बार बार चीज़ें होती रहती है, उसको हम क्या कहेंगे, रिपीटिंग यूनिट नाम दिया गया है। तो इसको हम मर भी कह सकते हैं, मोनोमर्स में से मर इसको कह सकते हैं हम, ठीक है। अब मर शब्द मेरो से उत्पन्न हो-, हुआ है जिसका अर्थ है एक पार्ट, ठीक है। और पॉलीमर शब्द का अर्थ इसी से निकाला है, इसका अर्थ है कई मर्स। अब रिपीट यूनिट मर को मोनोमर शब्द से भ्रमित नहीं किया जाना चाहिए जो उस छोटे मॉलिक्यूल से संदर्भित करता है जिसे एक पॉलीमर संश्लेषित होता है। तो यहाँ पे जो है काफ़ी इजी सा टॉपिक है गाइस, हमारा टॉपिक यहाँ पे एंड होता है। सो आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और MSc Chemistry All Semester के नोट्स परचेस करने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दिया है। Thank you.